नमस्कार, स्वागत है साहित्यिक झरोखा चैनल पर। आज हम करेंगे Nagarjuna ki Kavita Akal Aur Uske Baad. इस कविता में दो ही पद्यांश है, अर्थात ये एक लघु कविता है। प्रथम जो पद्यांश है उसमें अकाल की भयानकता का चित्रण है कि एक अकाल एक परिवार के लिए कितना भयानक रूप लेकर आ सकता है, परिवार की स्थिति कितनी खराब हो सकती है। और दूसरा जो पद्यांश है उसमें इन्होंने बताया है कि कैसे जब घर में अनाज आ जाता है, पेट भरने का साधन घर में हो, तो किस प्रकार एकदम से वातावरण में हर्ष या उत्साह आ जाता है, उसका चित्रण किया है। तो आइए इसकी व्याख्या हम प्रारंभ करते हैं। यहाँ पर कवि, क्योंकि ये प्रथम पद्यांश है तो इस पद्यांश में कवि ने उस समय का चित्रण किया है जब अकाल की स्थिति है। तो आइए देखते हैं कवि क्या कहते हैं। कवि कहते हैं, कई दिनों तक चूल्हा रोया, चक्की रही उदास, कई दिनों तक कानी कुतिया सोई उनके पास, कई दिनों तक लगी भीत पर छिपकलियों की गश्त, कई दिनों तक चूहों की भी हालत रही सिकश्त। तो देखिए, पढ़ के ही हमें समझ में आ रहा है कि सब कुछ अच्छा नहीं है। कई दिनों तक, अर्थात जब अकाल की स्थिति थी तब तब क्या हुआ, चूल्हा रोया। चूल्हा कैसे रोया कि चूल्हे की सभी गतिविधियां समाप्त हो गई थी, चूल्हे में आग नहीं जलाई जा रही थी क्योंकि घर में पकाने के लिए अन्न ही नहीं था। चक्की रही उदास, चक्की जिससे अन्न को पीसकर आटा बनाया जाता है वो भी उदास थी। क्यों उदास थी? क्योंकि घर में अन्न नहीं था जिसको चक्की के माध्यम से पीसा जाए। तो यहाँ पर चक्की का चित्रण इस प्रकार से किया है जैसे उसमें अन्न नहीं पीसा जा रहा, यानी उस पर जो कार्य नहीं किया जा रहा तो उसके कारण वो उदास है। तो यहाँ पर दोनों ही चीज़ें, चूल्हा और चक्की, दोनों ही उदास है क्योंकि दोनों का ही यहाँ अन्न के बिना दोनों का ही अस्तित्व समाप्त है। कई दिनों तक कानी कुतिया सोई उनके पास, और कई दिनों तक कानी, कानी यानी एक आंख जिसकी सही नहीं है, ऐसी कुतिया जो उस परिवार में ही पल रही थी, सोई उनके पास। उनके पास, किन के पास सोई? चूल्हे और चक्की के पास। वो इस आस में वहाँ सो रही थी कि शायद इसमें कोई अन्न पकने लगे और उसे भी उसमें से कुछ हिस्सा प्राप्त हो जाए। इसी उम्मीद से वो कुतिया उनके पास बैठ रही थी, सो रही थी। कई दिनों तक लगी भीत पर, भीत अर्थात दीवार पर, छिपकलियों की गश्त, गश्त अर्थात इधर उधर दौड़ भाग, कि कई दिनों तक इतनी वीरानगी छा गई थी घर में अन्न ना होने के कारण, घर में खाना ना बनने के कारण कि छिपकलियां भी दीवार पर इधर उधर गश्त करने लगी थी, अर्थात वीरानगी थी। छिपकलियां घरों में कब भागती हैं? जब घर में शांति हो, घर में कोई हलचल ना हो, तो ऐसे में छिपकलियां भी उस वीरानेपन के कारण इधर उधर घूम रही थी दीवारों पर।
कई दिनों तक चूहों की भी हालत रही शिकस्त। और कई दिनों तक, अर्थात जब अकाल की स्थिति थी तब चूहों की भी हालत खराब रही, पराजित रहे चूहे भी। क्यों? क्योंकि उन्हें भी खाने के लिए अन्न नहीं मिल रहा था, वो भी खाली पेट थे, घर में अनाज का कोई दाना नहीं था। इसी कारण उस घर से जुड़े हुए जितने भी निर्जीव और सजीव जीव जंतु प्राणी या वस्तुएँ हैं, उनके सभी के जीवन में बदलाव आया, उनके सभी में परिवर्तन आया। केवल उस परिवार के सदस्यों में ही नहीं, अपितु चूल्हा और चाकी जैसी जो उदासीन चीज़ें हैं या जो निर्जीव वस्तुएँ हैं, उसके साथ साथ कुतिया, छिपकलियाँ छिपकलियाँ और चूहे जो सजीव जीव हैं वहाँ उस परिवार में रहने वाले, उस घर में रहने वाले, उनके जीवन में भी उसका प्रभाव पड़ा। किसका? जो उस समय अकाल था। अर्थात अकाल की स्थिति इतनी भयावह थी कि जिसके प्रभाव के कारण सभी के जीवन में बदलाव आ गया, परिवर्तन आया, सभी के जीवन में उदासी छा गई। आगे वो क्या कहते हैं? दाने आए घर के अंदर कई दिनों के बाद, धुआँ उठा आँगन के ऊपर कई दिनों के बाद, चमक उठी घर भर की आँखें कई दिनों के बाद, कौवे ने खुजलाई पांखें कई दिनों के बाद। तो यहाँ पर जो चित्रण है वो उस समय का है जब घर में दाने आ गए, अनाज आ गया। तो देखिए सारा कुछ ही बदल गया, परिवर्तन आ गया कि दाने आए घर के अंदर, अकाल बीत गया और घर में दाने आए कई दिनों के बाद, अर्थात लंबे समय का अकाल झेलने के पश्चात घर के अंदर आज दाने आ गए हैं। धुआँ उठा आँगन के ऊपर, और दाने, दानों का आना सिर्फ पेट भरना नहीं, जीवन में नई उल्लास, नया उमंग और नई नव जीवन की आशा की किरण है वो दाने, उनसे जीवन में नया परिवर्तन आ रहा है जो अनाज घर में आया है उसके कारण। तो इससे क्योंकि क्या हुआ, चूल्हे पर वो खाना पकाया जाएगा, चक्की में वो अनाज पीसा जाएगा, तो उससे क्या है, कुतिया को भी खाने के लिए अन्न मिलेगा, चूहों को भी खाने के लिए दाने मिलेंगे। जब घर में आग जलेगी, गर्माई आएगी, लोग इधर उधर कामकाज करेंगे, पेट भरा होगा उनका, तो उससे क्या होगा, छिपकलियां भी अपने अपने स्थान पर छुप जाएँगी। ये सब बदलाव उसमें दिखेगा। तो धुआँ उठा आँगन के ऊपर कि चूल्हे के जीवन में भी परिवर्तन आ गया, चूल्हे में भी अब आग जली और उस आग के जलने से जो धुआँ उठा वो आँगन से भी ऊपर जा रहा था। कई दिनों के बाद ऐसा दृश्य वहाँ दिखाई दे रहा था। चमक उठी और उस जलती हुई आग की गर्माई को देखकर घर भर की आँखें, सबकी आँखों में एक नई चमक आ गई। और ऐसा कैसे हुआ? कई दिनों के बाद ऐसा हुआ, क्योंकि कैसे चमकने लगी? खुशी से चमकने लगी कि अब तो पेट भरने के लिए कुछ मिलेगा, खाने के लिए कुछ घर में आ गया है। इससे क्या हुआ? घर के लोगों में और घर के जीव जंतुओं में नए जीवन का संचार हुआ। कौवे ने खुजलाई पांखें और कौवा भी कई दिनों बाद अपनी पांखें खुजला रहा है। कहाँ पर? घर की मुंडेर पर बैठकर वो भी अपनी पांखें खुजला रहा है। कई दिनों के बाद ऐसा हुआ क्योंकि उसे भी अब पता चल गया था कि घर में चूल्हा जल रहा है और उस जलते हुए चूल्हे का तात्पर्य क्या है कि अब घर में अनाज पकाया जाएगा, अन्न पकेगा, उस अन्न में से कुछ भाग उसे भी प्राप्त हो जाएगा, कुछ हिस्सा उसके उसको भी मिलेगा। तो इससे क्या हुआ कि कौवे ने भी इस आशा से कि उसे उसे थोड़ा बहुत अन्न मिलेगा, इस आशा से उसने भी मुंडेर पर बैठकर अपनी पांखें खुजलाई। तो ये एक बहुत ही सरल सी कविता है, लेकिन भाव बहुत गहरे हैं। अकाल में कैसा जीवन है और अकाल के बाद जब घर में खाने के लिए दाने हैं तो किस प्रकार नए नव जीवन का या नए आशा का संचार हो जाता है जीव जंतुओं के जीवन में, वो इसमें चित्रित किया गया है। जो भाषा है वो बहुत ही सरल खड़ी बोली का इस्तेमाल किया गया है। यहाँ पर अकाल के समय दुख का चित्रण है और दाने जब घर में आ जाते हैं तो किस प्रकार खुशी आ जाती है उसका चित्रण किया गया है। सर्वत्र प्रसाद गुण व्याप्त है और स्वाभाविक रूप से जो अलंकार आए हैं उनका यहाँ पर प्रयोग किया है और शैली वर्णात्मक है, क्योंकि इन दोनों घटनाओं का जो अकाल की है और जो दाने आ जाते हैं उन दोनों ही स्थितियों का इन्होंने वर्णन किया है और दृश्य बिंबात्मकता बनी हुई है। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये कविता बहुत पसंद आई होगी और समझ में भी आई होगी। आपकी जो समकालीन हिंदी कवियों की जो कविताएँ हैं उनके अन्य कवियों की कविताओं को देखने के लिए मैंने इनका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, तो आप वहाँ से इसको देख सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि समय-समय पर जो मैं कविताएँ रोज़ डाल रही हूँ वो नोटिफिकेशन के रूप में आए, जिससे कि आपको इंतज़ार ना करना पड़े कि कब कविता आ रही है या कब मैं एक नया वीडियो डाल रही हूँ। तो सब्सक्राइब अगर नहीं करेंगे तो नई वीडियो आपको नहीं मिल पाएंगी, तो ये ज़रूर करें। बहुत बहुत धन्यवाद।